So welcome back friends. दोस्तों आज ये मेरे पास एक SMPS का बोर्ड एक और भेजा है मेरे एक सब्सक्राइबर ने। उन्होंने ये बोला कि सर ये जो SMPS का बोर्ड है इसकी जो स्विचिंग आईसी थी यहाँ से वो फट गई थी, तो मैंने आईसी निकाल दी है। उसके ऊपर नंबर जो है वो मेरे को नहीं समझ में आया क्योंकि वो फट गई थी पूरी, तो नंबर मुझे पता नहीं है इसका। और दूसरा ये मॉसफेट भी ख़राब हो गया था तो मैंने मॉसफेट भी निकाल दिया है। और अब उन्होंने ये SMPS का बोर्ड मेरे पास भेजा है कि आप इसको ठीक कर दो। तो इसको ठीक करने के लिए दोस्तों हमारे पास सबसे बड़ा चैलेंज हमारे पास क्या है कि एक तो मॉसफेट इसमें नहीं लगा हुआ है और एक इसमें स्विचिंग आईसी लगी नहीं हुई है। तो जो मॉसफेट नहीं लगा है उसकी तो प्रॉब्लम नहीं है, मॉसफेट का नंबर यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ एट एन एट्टी यहाँ पर मॉसफेट का नंबर लिखा हुआ है, तो हम मॉसफेट तो इसी नंबर का इसमें लगा देंगे। लेकिन आईसी वाले हिस्से पे यहाँ कुछ भी नहीं लिखा है। तो हमारा चैलेंज इसमें यही है कि हम इस आईसी को कैसे ढूंढें। तो अगर आपको दोस्तों याद होगा, मैंने कुछ समय पहले, मेरी वीडियो नंबर है 47, उसमें मैंने इसी टॉपिक को लिया था और मैंने बताया था कि अगर आपकी आईसी ख़राब हो गई, फट गई, उसका नंबर नहीं लिखा हुआ है या पढ़ा नहीं जा रहा है या आईसी ही नहीं लगी हुई है, तो भी कैसे आप उस आईसी का नंबर ढूंढ सकते हैं। उस वीडियो में मैंने पूरा एक्सप्लेन किया था। अगर आपने वो वीडियो अभी तक देखी ही नहीं है तो ये ऊपर उसका लिंक आ रहा है यहाँ पर, तो इस लिंक पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। तो मैं चाहूँगा कि ये वीडियो आगे देखने से पहले आप वो वीडियो ज़रूर देखें अगर आपने नहीं देखी है तो। तो अब मैं उस वीडियो की तरह यहाँ पूरी तरह तो एक्सप्लेन नहीं करूँगा, लेकिन फिर भी इस बात को समराइज़ कर लेते हैं। उस वीडियो में मैंने ये बताया था कि ये जो आईसी लगी हुई है, इसकी ये जो पिनें लगी हुई हैं, हमें हर पिन की फंक्शनैलिटी इसमें से देखनी पड़ेगी, यानी कि कौन सी पिन कौन सा फंक्शन कर रही है इस पीसीबी बोर्ड के अंदर। तो वो अगर फंक्शन हमें पता चल जाए कि कौन सी पिन इसकी ग्राउंड है, कौन सी वीसीसी है, कौन सी फीडबैक के लिए है, कौन सी स्विचिंग के लिए है, तो अगर इस तरह से हम इसमें से ढूंढ पाएँ तो हम आईसी का नंबर ढूंढ पाएंगे। वो मैंने पिछले वीडियो में बताया था। अब उस वीडियो के बाद में मेरे बहुत सारे दोस्तों का ये मैसेज आया था कि सर आपने जो वीडियो बताया वो तो बहुत बढ़िया है, सब कुछ ठीक था, लेकिन प्रॉब्लम ये हो रही है कि हमें ये पिनों पे कौन सी पिन पे कौन सा फंक्शन हो रहा है ये समझ में नहीं आ रहा है यहाँ से, तो आप इसको एक बारी ज़रूर एक्सप्लेन करें। तो आज ये मेरे पास एक SMPS आई थी, तो मैंने सोचा चलिए क्यों ना मैं ये फंक्शन ही एक्सप्लेन कर दूं जिसकी रिक्वेस्ट आप लोग कर रहे हैं। तो आज मैं आपको एक बार दोबारा से इस आईसी की पिनों को ट्रेस कैसे करते हैं ये बताऊंगा और कैसे उस पिनों का फंक्शन आपको पता चलता है वो सारा इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो दोस्तों।
तो किसी भी आईसी को दोस्तों ढूँढने के लिए हमें मेनली क्या चाहिए कि हमें चार तरह की पिनों को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा इसके अंदर। वो चार पिनें कौन सी हैं? वो हैं दोस्तों, एक तो कि वीसीसी की पिन कौन सी है इस आईसी की, उसके बाद ग्राउंड की पिन कौन सी है, उसके बाद आपकी फीडबैक की पिन कौन सी है, और जैसे इस सर्किट में देखें कि मॉसफेट अलग से लगा हुआ है तो आईसी के अंदर ड्राइव पिन होती है जो गेट ड्राइव करती है मॉसफेट का। तो ये मेनली ये चार पिनें हमें चाहिए होती हैं, और जहाँ मॉसफेट नहीं लगा है वहाँ पर क्या होगा, ड्रेन पिन मिलेगी आपको, तो ड्राइव की जगह वहाँ ड्रेन पिन आ जाएगी। तो अगर ये चार पिनें आप इस आईसी की आइडेंटिफाई कर पाएँ किसी भी तरीके से, तभी आप आईसी का नंबर ढूंढ पाएंगे दोस्तों। तो आज हमें ये चार पिनों को आइडेंटिफाई करना है। अब इसमें कोई मुश्किल काम नहीं है दोस्तों, मैं आपको आज पूरा डिटेल में तरीका समझा देता हूँ इसका। तो सबसे पहले हम ढूंढते हैं कि इसकी ग्राउंड पिन कौन सी है इस आईसी के अंदर। तो ग्राउंड पिन के लिए क्या है, आपको क्या करना है, इस तरफ से पहले, सबसे पहले आपको ये डीसी कैपेसिटर ढूंढ लेना है कहाँ लगा हुआ है, और इस डीसी कैपेसिटर का जो नेगेटिव साइड है ये वाला, इस नेगेटिव वाली पिन को पकड़ लेना है आपको। ये नेगेटिव है, आप मैं इसमें मार्क कर देता हूँ, ये इसका नेगेटिव टर्मिनल है, ये इसका पॉजिटिव टर्मिनल है। तो डीसी कैपेसिटर का पॉजिटिव और नेगेटिव आपको मिल गया। अब आपको ग्राउंड पिन ढूंढनी है, तो आपको जो नेगेटिव पॉइंट है यहाँ से ट्रैक करना है कि कौन सा ट्रैक जो है आईसी पे जा रहा है। आप देखेंगे यहाँ ये ट्रैक है, ये यहाँ से होता हुआ और ये आईसी के अंदर आ रहा है, इस पिन पे जा रहा है और उसके बाद ये इस पिन पे भी आ रहा है। तो ये वाली पिन और ये वाली पिन, ये दोनों पिन क्या हैं, ग्राउंड हैं इस आईसी की। अब ये दोनों पिन कौन सी हैं, अगर हम इसको पलट के देखें पीछे तो आईसी की पिन नंबर वन किस तरफ है, देखिए ये नॉच का निशान यहाँ बना हुआ है, तो ये पिन नंबर वन है आईसी की इस तरफ। तो यानी कि इसको उल्टा जब आप करोगे तो आपको ये वाली पिन पिन नंबर आपकी वन है, तो यहाँ पर मैं वन लिख देता हूँ, ये वन नंबर पिन है, और ये हमारी हो गई एट नंबर पिन, ये हमारी हो गई फोर और ये हो गई हमारी फाइव। अब आप देखें तो ये ग्राउंड वाला जो ट्रैक है ये यहाँ से होता हुआ यहाँ आ गया, इस पिन पे जा रहा है पहले। ये कौन सी पिन हुई, ये चार है तो ये तीन नंबर पिन है आपकी, तीन नंबर पिन ग्राउंड हो रही है यहाँ पे। उसके बाद यही ट्रैक आगे जाता हुआ यहाँ आ रहा है, इस आठ नंबर पिन पे भी कनेक्टेड है। तो यानी कि हमारी पिन नंबर तीन और पिन नंबर आठ ये दोनों ही ग्राउंड से कनेक्टेड हैं। तो अब हम एक पेपर में पहले आईसी ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पे।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ये आठ पिनें हो गई इसकी। ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। अब ग्राउंड कौन सी थी हमारी? एक तो हमारी तीन नंबर पिन इसमें ग्राउंड थी और दूसरी हमारी आठ नंबर पिन ग्राउंड है इसके अंदर। तो ये ग्राउंड वाली हमने पिन ढूंढ ली। अब हम ढूंढ लेते हैं कि इसकी फीडबैक की पिन कौन सी है फीडबैक के लिए। तो फीडबैक के लिए बहुत इजी है, आप वापस से इसको पलट लें। पलटने के बाद आपको क्या ढूंढना है, ऑप्टोकपलर। ये ऑप्टोकपलर यहाँ लगा हुआ है। अब इसको वापस आप जब पलटेंगे तो ये आपका ऑप्टोकपलर है। एक, ये दो पिनें इस तरफ हैं, एक और दो, और इधर हैं तीन और चार। अब ये जो तीन और चार नंबर पिन है, इसमें से एक पिन जो है वो ग्राउंड होती है आमतौर पे। तो अगर आप ये पिन को ट्रैक करेंगे तो आप देखेंगे कि ये सीधा कहाँ जा रही है, आठ नंबर पे। ये वाला ट्रैक जो है, जो आठ नंबर पे जो अभी हमने ग्राउंड ट्रैक ढूंढा था, यही आठ नंबर का ट्रैक ये सीधा जा रहा है कहाँ, ये ऑप्टोकपलर पे आ गया यहाँ पे। तो ये तो ऑप्टोकपलर की ग्राउंड पिन हो गई, यानी कि ये चार नंबर पिन है। और जो इस ऑप्टोकपलर की ये तीन नंबर पिन है, इसको अगर आप देखेंगे तो ये ट्रैक यहाँ से होता हुआ यहाँ पर पहुँच रहा है और ये इन दोनों पिनों पे कनेक्टेड है। तो ये दोनों पिनें कौन सी हुई, ये आठ नंबर पिन है कोने पे, तो ये सात और ये छः, यानी कि सात और छः ये दोनों का ट्रैक जो है ये ऑप्टोकपलर पे जा रहा है। तो ये दोनों पिनें हमारी क्या हो गई, फीडबैक की पिन हो गई। तो अब हम इसको लिख लेते हैं कि ये सात नंबर भी हमारी फीडबैक है और छः नंबर भी हमारी फीडबैक की पिन है। अब रह जाता है ये ड्राइव, ड्राइव पिन, यानी कि अगर जिस SMPS के अंदर में मॉसफेट लगा है तो मॉसफेट के गेट को जो पिन ड्राइव कर रही है आईसी की, उसको ड्राइव पिन बोलते हैं। और अगर मॉसफेट नहीं लगा हुआ है तो वो सीधा ट्रांसफार्मर की जो प्राइमरी वाइंडिंग है उसको स्विच करा रही होगी, तो वो उसकी ड्रेन पिन बन जाएगी वहाँ पर। अगर मॉसफेट आईसी के अंदर है तो यहाँ ड्रेन पिन होगी, और अगर आईसी के बाहर है तो ये ड्राइव पिन हो जाती है। तो अब हम ये ड्राइव पिन ढूंढ लेते हैं कौन सी है इसकी। तो उसके लिए फिर से वही इजी है कि आपको अब मॉसफेट ढूंढ लेना है कहाँ लगा हुआ है। यहाँ मॉसफेट लगा हुआ है, ये हीट सिंक की जगह बनी हुई है इसमें, ये जो डिज़ाइन बना हुआ है हीट सिंक का यहाँ पर, और यहाँ मॉसफेट लगेगा, यानी कि ये वाली जो पिन है ये मॉसफेट की एक नंबर पिन है, ये दो है, ये तीन है। तो एक नंबर पिन मॉसफेट की क्या होती है दोस्तों, ये मॉसफेट अगर आप देखेंगे एक दो तीन, तीन पिन होती हैं। तो पहली पिन जो होती है ये होती है गेट, दूसरी होती है ड्रेन और तीसरी होती है सोर्स।
मैं इसको याद कैसे रखता हूँ? मैं मॉसफेट को हमेशा यहाँ पर जीडीएस के नाम से याद रखता हूँ। तो जीडीएस का मतलब कि मुझे एक नंबर पिन से शुरू करना है, ग्राउंड, ड्रेन और सोर्स। तो अब इसमें अगर आप देखेंगे तो ये इसकी गेट पिन है, ये ड्रेन पिन है और ये सोर्स पिन है। अब हम इसको अगर उल्टा कर लेते हैं इस तरह से, तो ये वाली हमारी गेट पिन थी मॉसफेट की, तो हमें मॉसफेट की जो गेट वाली पिन है उसको ट्रैक करना है कि वो आईसी की कौन सी पिन पे कनेक्टेड है। अब इस केस में अगर आप देखेंगे ये इसकी गेट पिन है, तो ये गेट पिन यहाँ आई, यहाँ पर कुछ लगा हुआ है कंपोनेंट। ये कंपोनेंट क्या लगा है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये एक रेजिस्टेंस और एक, एक ये डायोड लगा हुआ है। तो ये गेट पिन यहाँ आई, यहाँ रेजिस्टेंस और डायोड से होते हुए ये सीधा पहुँच गई आईसी की इस पिन पे। ये कौन सी पिन है आईसी की? एक नंबर। तो यानी कि आईसी की जो एक नंबर पिन है वो मॉसफेट को ड्राइव कर रही है। एक नंबर पिन का ये ट्रैक आप देखेंगे, ये यहाँ से सीधा ट्रैक आ रहा है, यहाँ से ये रेजिस्टेंस डायोड से क्रॉस करके और ये सीधा गेट पे आ गया। तो एक नंबर पिन जो है हमारे आईसी की वो क्या है? वो ड्राइव पिन है। तो ड्राइव पिन हमारी हो गई ये वाली एक नंबर। अब हमने तीन जो इसके मेन पिन्स हैं वो ढूंढ ली हैं। अब कौन सी रह गई हमारे पास? वीसीसी पिन। तो वीसीसी पिन को कैसे ढूंढेंगे दोस्तों? बहुत आसान है। वीसीसी पिन को ढूँढने के लिए आपको ये देखना होता है कि वीसीसी कैपेसिटर कहाँ लगा हुआ है आपका। देखिए अब अगर आए आपने इसको इस तरह से देख लिया तो यहाँ पर आपको ये कैपेसिटर दिख रहा है लगा हुआ। तो ये क्या है? ये आपका वीसीसी कैपेसिटर है। तो वीसीसी कैपेसिटर की जो पॉजिटिव लेग है, तो इसकी पॉजिटिव लेग कौन सी है? ये है इस तरफ वाली। तो इसको अगर हम उलट लेते हैं ऐसे, तो ये वीसीसी कैपेसिटर लगा हुआ है यहाँ पर, और ये इसकी इस तरफ पॉजिटिव है राइट साइड वाली पिन, और लेफ्ट साइड वाली इसकी नेगेटिव पिन है। तो लेफ्ट साइड वाली पिन को तो आप देखेंगे ये ट्रैक इसका कहाँ जा रहा है, तीन नंबर पिन पे जो ग्राउंड है जो हमने सबसे पहले ढूंढा था। और जो पॉजिटिव वाली जो इसकी लेग है वो जा रही है पिन नंबर दो पे। ये इसकी पॉजिटिव लेग है और ये पिन नंबर दो से कनेक्ट हो रखी है। तो पिन नंबर दो कौन सी हो गई हमारी? वो वीसीसी पिन हो गई हमारी इस आईसी की। तो दो नंबर हमारी हो गई वीसीसी। अब हमारे पास दो पिनें बच गई, चार नंबर और पाँच नंबर। वैसे तो हमें ये चार पिनों की मेन ज़रूरत होती है आईसी का नंबर ढूँढने के लिए, जो कि हमने ऑलरेडी ढूंढ ली है। फिर भी हम देख लेते हैं चार और पाँच नंबर पिन पे क्या लगा हुआ है। तो जैसा कि यहाँ आप देखेंगे ये इस आईसी की चार नंबर पिन है और ये इस तरफ इसकी पाँच नंबर पिन है।
तो चार नंबर पिन जो है आपकी दोस्तों ये इस तरफ आ गई। यहाँ पर क्या कनेक्ट हुआ हुआ है वो देख लेते हैं इसको घुमा के। तो यहाँ पर ये एक छोटा सा कैपेसिटर लगा हुआ है और जो हमारी पाँच नंबर पिन है इसके साथ यहीं एक कंपोनेंट कोई लगा हुआ है, ये देख लेते हैं। ये यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगी हुई है ये, और ये रेजिस्टेंस जो है ये यहाँ से घूम के कहाँ जा रही है, ये आठ नंबर पिन पे जा रही है। ये पाँच नंबर पिन से ये यहाँ रेजिस्टेंस लगी, यहाँ से घूम के ये इधर आ गई और ये आठ नंबर पे आ गई। आठ नंबर पिन क्या है, ग्राउंड है। तो ग्राउंड से एक रेजिस्टेंस लगा के पाँच नंबर पे कनेक्ट की हुई है, यानी कि ये हमारा पाँच नंबर पिन हो गई। इसको हमने एक रेजिस्टेंस लगा के यहाँ से ग्राउंड किया हुआ है और इस तरफ से हमने कैपेसिटर लगा के इसको ग्राउंड किया हुआ है। तो ये बेसिकली आर टी सी टी पिनें हो गई हमारी, ये सी टी हो गई, ये आर टी, यानी कि टाइमिंग के लिए कि आईसी किस फ्रीक्वेंसी पे स्विच करेगा उसकी टाइमिंग इन दो कंपोनेंट से सेट होती है। वैसे हमें इनकी ज़रूरत नहीं है आईसी ढूंढने के लिए, हमें ये मेन जो छः पिनें मिल गई हैं, तो टोटल चार आइटमें जो हमने ढूंढनी थी, वीसीसी की पिन, ग्राउंड की पिन, फीडबैक की पिन और ड्राइव की पिन। तो ये मेन मेन पिनें हमने ढूंढ ली हैं। अब इसके बाद आपको वही प्रोसीजर करना है जो मैंने वीडियो नंबर 47 में बताया था। आपको अपना मोबाइल खोल के वो वेबसाइट खोलनी है और उस वेबसाइट पे जाके आपको ये सब पिनों की डिटेल उसमें डाल देनी है और उसके बाद जब आप सॉर्ट करेंगे तो वहाँ से आपको आईसी का नंबर जो है वो मिल जाएगा दोस्तों। तो अब जब हमने ये सारी पिनों की डिटेल वहाँ वेबसाइट पे डाल दी और हमने जब सॉर्ट किया तो उसने हमें आईसी का नंबर दिया है ओ बी बाईस तिरसठ। तो ओ बी बाईस तिरसठ की जब डेटा शीट हम निकालेंगे, देखिए मैं डेटा शीट निकाल के लाया हूँ इसकी। अब ये आप देख रहे हैं यहाँ ओ बी बाईस तिरसठ की ये डेटा शीट है, current mode P W M controller I C है ये, और ये इसकी पिन डिटेल है। ये इसका एस एम डी वर्जन है जो छः पिन में आता है और ये इसका डिप वर्जन है जो आठ पिन में होता है। तो अब जो पिनें हमने ढूंढी थी इसके अंदर में, वही पिनें आपको यहाँ भी दिखेंगी। देखिए पिन नंबर वन ये दिखा रहा है कि गेट पिन है इस, इस आईसी की, और यहाँ पर हमने क्या लिखा है, ड्राइव पिन है ये, यानी कि ये गेट को ड्राइव करती है पिन वही है, तो इसने यहाँ पर गेट लिख दिया है, तो एक ही बात है। दूसरी नंबर जो पिन है वो वीसीसी पिन है हमारी, इन्होंने वीडीडी लिखा है। तीसरा पिन जो है वो ग्राउंड है, यहाँ इसने लिखा है कि तीसरे पिन की कोई कनेक्शन नहीं है हमारी आईसी के अंदर। तो जब कोई कनेक्शन नहीं है तो जिस आदमी ने ये सर्किट को डिज़ाइन किया है उसने उस पिन को ग्राउंड से जोड़ दिया है, तो ठीक है कोई बात नहीं।
उसके बाद पिन नंबर आठ अगर आप देखेंगे वो यहाँ ग्राउंड दिखा रहा है। सात नंबर पिन फीडबैक हमने ढूंढा था, ये सात नंबर ये भी फीडबैक दिखा रहा है यहाँ पर। छः नंबर पिन ये कह रहा है कि वो नॉट कनेक्टेड है। छः नंबर भी नॉट कनेक्टेड है, तो जिस आदमी ने वो सर्किट डिज़ाइन किया है उसने छः नंबर को सात नंबर के साथ ही कनेक्ट कर दिया है। तो छः और सात हमने यहाँ पर देखा था कि दोनों जो हैं फीडबैक लाइन से कनेक्ट हुए हुए हैं। और बाकी चार और पाँच नंबर हमें ज़रूरत नहीं होती है ढूंढने की। आईसी का नंबर ढूंढने के लिए बस ये मेन मेन चार चीज़ें चाहिए होती हैं। तो अब आप जैसे देख पा रहे हैं दोस्तों कि हमने इस आईसी को ढूंढ लिया है, और वो आईसी कौन सी है हमारी, ये आईसी है हमारी ओ बी बाईस तिरसठ। तो ये आईसी अभी मेरे पास तो पड़ी नहीं है, तो ये आईसी अब मैं मार्केट से लेके आऊँगा, तो फिर हम इस एसएमपीएस बोर्ड के अंदर में इस आईसी को लगाते हैं और देखते हैं कि जो हमने आईसी ढूंढी है क्या वो इससे ये बोर्ड चलता है कि नहीं चलता है। तो ये मैं आपको अगली किसी वीडियो में दिखाऊंगा दोस्तों, क्योंकि अभी मेरे पास आईसी नहीं है। आईसी मैं मार्केट से अरेंज करता हूँ, जल्दी ही मैं आपको ये बोर्ड वो आईसी लगा के रिपेयर करके दिखाऊंगा कि क्या उस आईसी से ये बोर्ड चलता है कि नहीं चलता है। तो आज की वीडियो बनाने का मेरा मेन मकसद यही था कि जो मेरे दोस्त ये कह रहे थे कि सर हमें यहाँ से फंक्शन समझ में नहीं आते हैं इस आईसी के, तो एक बार एक्सप्लेन कर दें, तो मैंने वो एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी कि किस तरह से आसानी से पिनों को ढूंढा जाता है। आपको सारी पिनों को देखना ही नहीं है आईसी की, आपको बस ये मेन मेन जो पिनें हैं आपकी वीसीसी, ग्राउंड, फीडबैक और ड्राइव पिन, बस ये चार पिनों को अगर आप ढूंढ लें आईसी में से, तो आप आईसी का नंबर ढूंढ पाने के करीब पहुंच जाएंगे। तो आशा करता हूं कि इस वीडियो में आपको समझ आ गया होगा। अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन रह गई हो तो आप ज़रूर नीचे कमेंट करें दोस्तों, मैं आपको फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा दोबारा से। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कर दें दोस्तों, और अगर चैनल अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं दोबारा जल्दी आपको मिलता हूं अगली वीडियो में। काम का प्रेशर थोड़ा ज़्यादा होने की वजह से मुझे खेद है कि मैं आपको जल्दी जल्दी वीडियो नहीं दे पा रहा हूं दोस्तों, पर मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं ताकि मेरे काम में और वीडियोस में दोनों में बैलेंस बना रहे, कोई भी चीज़ में दिक्कत नहीं आनी चाहिए, काम भी टाइम से होना चाहिए और वीडियोस भी बन जाएं। तो मैं पूरी कोशिश करूंगा। तो मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में जल्दी ही, तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स।